हेलो एवरीवन, आज हम देखते हैं मॉडल्स। मॉडल्स का passive voice कैसे बनता है उसे देखेंगे और जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मॉडल, आपके मॉडल क्या होते हैं? जैसे आपके मॉडल होते हैं may, might, can, could, would, need, ये सब आपके मॉडल होते हैं। और भी है मॉडल, इन सब का passive voice कैसे बनेगा? अगर यह शब्द आपके सेंटेंस में आते हैं यानी मॉडल आता है तो उसका passive voice कैसे बनाएंगे उसे हम देखते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या है, चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, मॉडल्स का passive voice कैसे बनेगा उसे देखते हैं। आपका जो मॉडल वाला सेंटेंस रहेगा उसमें जो ऑब्जेक्ट रहेगा उसे हम सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे, ऑब्जेक्ट एज सब्जेक्ट प्लस क्या लिखना है, आपका जो मॉडल दिया रहेगा मॉडल, उसके बाद हमें बी ऐड करना, केवल मॉडल के बाद हमें बी ऐड करना। सब्जेक्ट एज जो आपका ऑब्जेक्ट दिया है उसे सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे, उसके बाद मॉडल, फिर हम बी ऐड लग, ऐड करेंगे। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का third form plus by add करेंगे। उसके बाद जो आपका मॉडल वाला सेंटेंस रहेगा उसका जो सब्जेक्ट रहेगा उसको किस में लिखेंगे, ऑब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे, यानी जो उसका सब्जेक्ट रहेगा उसे ऑब्जेक्ट के रूप में ऐड करेंगे। जैसे ऑब्जेक्ट एज सब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट है उसे सब्जेक्ट के रूप में प्लस मॉडल, जो भी मॉडल हो, can, could, may, might, ought, need, जो भी हो। उसके बाद हमें बी ऐड करना है, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाई, फिर सब्जेक्ट, फिर ऑब्जेक्ट लिखना है। जैसे एग्जांपल है, I can play the match, I can play the match, I can play the match. इसमें देखिए क्या है ऑब्जेक्ट, यहाँ पे है द मैच, ये आपका सब्जेक्ट, आपका यह वर्ब, यहाँ पे आया मॉडल। तो इस ऑब्जेक्ट को हमें सब्जेक्ट के रूप में लिखना है, तो हो जाएगा द मैच, उसके बाद मॉडल, मॉडल क्या है, कैन, द मैच कैन, उसके बाद बी ऐड करना, द मैच कैन बी, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म, प्ले का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, played, the match can be played. आगे हमें बाई जोड़ना है, और आपको हम बताए हैं आई, यू, वी, दे, इन सबको जब हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे passive voice में तो वह चेंज हो जाता है। आई किस में चेंज हो जाएगा, मी में चेंज हो जाएगा। उसके बाद फुल स्टॉप हो जाएगा। अगला एग्जाम्पल आपका है you, you must write an essay, you must write an essay. इसमें आपको दिख रहा है यहाँ पे आपका मॉडल दिया है। तो सबसे पहले ये आपका ऑब्जेक्ट है, इसे सब्जेक्ट बनाए हो जाएगा एन एसे, एन एसे। उसके बाद मॉडल लिखना है, हो जाएगा मस्ट, एन एसे मस्ट। उसके बाद बी ऐड करना, बी। ये आपका जो ऑब्जेक्ट था इसे हम सब्जेक्ट बनाएं, उसके बाद हमें मॉडल लिखना, मॉडल लिखें, फिर बी ऐड करना, बी हो गया। वर्ब का थर्ड फॉर्म राइट हो जाएगा रिटेन, An essay must be written, उसके बाद बाई ऐड करना, बाई यहाँ पे आपका क्या है, सब्जेक्ट है, इसे ऑब्जेक्ट बनाएंगे, हो जाएगा बाई यू। यू किस में चेंज होता है, यू यू में ही रहेगा। अगला एग्जाम्पल देखिए, वी शुड, अगला एग्जाम्पल आपका है we should serve our country, we should serve our country. इसका passive voice कैसे बनेगा इसे देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखिए ये सब्जेक्ट आपका है, शुड आपका क्या है, मॉडल है, सर्व आपका वर्ब है, आवर कंट्री यही आपका ऑब्जेक्ट है, इसे सब्जेक्ट बनाना है। तो सबसे पहले लिखेंगे आवर कंट्री, आवर कंट्री, उसके बाद क्या लिखना है, सब्जेक्ट हो गया, मॉडल, मॉडल क्या है, शुड, आवर कंट्री शुड, उसके बाद बी ऐड कर देना। केवल मॉडल में क्या होगा, मॉडल के बाद हमें बी ऐड करना है, हो जाएगा our country should be, verb का third form served by, we को किसमें चेंज कर देंगे, अस में, बाई अस। इस तरह आपका ये मॉडल का passive voice बनता है। ये आपके कुछ थे सिंपल सेंटेंस यानी साधारण वाक्य थे। अब हम देखते हैं निगेटिव सेंटेंस का कैसे बनेगा। अब देखते हैं निगेटिव सेंटेंस, इसका अगर निगेटिव सेंटेंस आता है तो कैसे उसे हम बनाएंगे उसे देखते हैं। देखिए एग्जाम्पल निगेटिव का, we should not cross the river, we should not cross the river. तो इसका जब हम passive voice बनाएंगे तो क्या होगा, ये आपका द रिवर, ये आपका ऑब्जेक्ट है, यहाँ लाइए सब्जेक्ट बनाइए, इधर आएगा ये आपका सब्जेक्ट बनेगा, हो जाएगा द रिवर। उसके बाद आपका मॉडल लिखना है शुड, द रिवर शुड, आगे हमें सिर्फ बी ऐड करना है, वर्ब का थर्ड फॉर्म, सॉरी यहाँ पर होगा शुड के बाद नॉट होगा फिर बी आएगा, should not be, negative sentence है ना, तो यहाँ शुड नॉट दिया है तो शुड नॉट, उसके बाद हमें बी ऐड करना है, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, क्रॉस्ड हो जाएगा, the river should not be crossed, आगे हमें बाई ऐड करना है, बाई के बाद क्या लिखना है, वी को हम किस में चेंज कर देते हैं, अस में। इस तरह इसका निगेटिव सेंटेंस का passive voice बनेगा, the river should not be crossed by us. अगला एग्जाम्पल देखते हैं, a lion, a lion can't help a rat, a lion can't help a rat. यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट है ए रैट, इसे सब्जेक्ट बनाएंगे, हो जाएगा ए रैट। उसके बाद हमें क्या लिखना है, मॉडल, ए रैट कैन या कांट, ए रैट कांट, उसके बाद हमें ऐड करना है बी, यही कांट यानी कैन नॉट है। A rat can't be, help का थर्ड फॉर्म हो जाएगा हेल्प्ड बाई, और ये लायन है तो इसको हम ऑब्जेक्ट यहाँ बनाएंगे, हो जाएगा ए लायन, ठीक है। A rat can't be helped by a lion, इस तरह इसका क्या होगा, passive voice बनेगा। अगला देखिए क्या होगा, He might not pass the test, he might not pass the test. यहाँ पे आपका सब्जेक्ट है, आपका मॉडल है, नॉट आ गया है, पास आपका क्या है, वर्ब है, द टेस्ट यानी ऑब्जेक्ट, इसे आप सब्जेक्ट बनाइए, द टेस्ट को यहाँ लाएंगे हो जाएगा द टेस्ट। उसके बाद हमें क्या लिखना है, मॉडल हो जाएगा माइट, द टेस्ट माइट, उसके बाद नॉट, फिर आगे हमें क्या ऐड करना है, बी। निगेटिव में क्या होगा कि जो नॉट है उसके बाद ही भी हमें लगाना है। The test might not be, pass का थर्ड फॉर्म हो जाएगा पास्ड, उसके बाद हमें ऐड करना है बाई, वर्ब का थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाई, फिर जो सब्जेक्ट दिया है इसे ऑब्जेक्ट ही को किसमें चेंज कर देंगे, हिम में। इस तरह आपका निगेटिव सेंटेंस का passive voice मॉडल में बनता है। अब देखते हैं हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस का कैसे बनाएंगे मॉडल का passive voice. चलिए देखते हैं, सीधे इसका हम एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे may I, may I help the bird, may I help the bird. तो इसमें देखिए आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या होता है, या तो जो आपका दिया रहता है हेल्पिंग वर्ब या मॉडल पहले आ जाए तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, या कोई क्वेश्चन वर्ड पहले आ जाए तो आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है। तो इसमें मे शब्द पहले आया है तो मे को यहीं पर रहने दीजिए आप। मे इस द बर्ड है आपका ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे ले आके सब्जेक्ट बनाइए, हो जाएगा द बर्ड। उसके बाद आपको ऐड करना है be, may the bird be, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म हो जाएगा हेल्प्ड बाई मी। आई को किस में चेंज कर देंगे, मी में, ठीक है। इस तरह ये आपका बन जाएगा passive voice. क्या है, अगर मे, माइट, कैन, कुड से स्टार्ट होता है तो सेम चीज़ यहाँ पे passive voice में यही रहेगा। उसके बाद इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पे सब्जेक्ट हम बना देंगे, फिर आगे हम बी ऐड करेंगे। बी ऐड करने के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म हेल्प लगाएंगे, उसके बाद बाई मी लिखना। अगला एग्जाम्पल देखिए, can they, can they finish, can they finish this work, can they finish this work. यहाँ पे कैन आया है तो passive voice में कैन सेम यहीं पे रहेगा। दिस वर्क है आपका ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे लाएंगे हो जाएगा सब्जेक्ट में, तो दिस वर्क, उसके बाद हमें क्या ऐड कर देना है, be. Can this work be, finish का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। Can they, can this work be finished, उसके बाद हमें बाई ऐड करना है। फिर ये जो आपका सब्जेक्ट दिया है यहाँ पे ऑब्जेक्ट जब बनाएंगे तो दे किसमें चेंज हो जाएगा, देम में हो जाएगा। Can they, can this work be finished by them. यहाँ पे आपका active voice ये है, can they finish this work, तो इसे passive voice में बदलाएंगे तो कैन का कैन ही रहेगा, दिस वर्क आपका ऑब्जेक्ट है यहाँ सब्जेक्ट में बदलेगा, उसके बाद बी ऐड करना है, फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखना है, उसके बाद इस सब्जेक्ट को जब ऑब्जेक्ट बनाएंगे उससे पहले बाई, बाई देम। अगला देखिए example, मे आई हेल्प हो गया, मे आई हेल्प तो हो गया। अगला देखते हैं, can you draw a map, can you draw a map. यहाँ पे देखिए आपका मॉडल यहाँ है, सब्जेक्ट ए है, ड्रा आपका वर्ब है, ए मैप ऑब्जेक्ट है। तो कैन आपका कैन है passive voice में सेम इसी जगह रहेगा, ए मैप यहाँ आ जाएगा, हो जाएगा a map, can a map. उसके बाद हमें बी लिखना है, ये आपका ऑब्जेक्ट जब सब्जेक्ट बन गया उसके बाद बी, ड्रा का थर्ड फॉर्म हो जाएगा drawn, can a map be drawn, उसके बाद बाई, और यू को किसमें चेंज कर देंगे, यू का यू ही रहता है। इस तरह आपका ये मॉडल का passive voice बनता है। और वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। थैंक यू बच्चों।